नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mohit sharma. तो बात करते हैं वीकली current affairs के बारे में। तो वीडियो रहने वाली है HPSSB, HPPSC, HS, allied police और हिमाचल प्रदेश प्लस इंडिया के काफ़ी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी। तो देखते हैं। देखिए, सवाल कुछ आपके लिए पूछे गए हैं। पहला सवाल है, नैनो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में 2020 के लिए यंग कैरियर अवार्ड किसे दिया गया? अगला सवाल पूछा जा रहा है, मुस्तफ़ा अल काधेमी हाल ही में कहाँ के प्रधानमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली है? अगला सवाल है, लॉन्ग मार्च 5B rocket किस देश के द्वारा लॉन्च किया गया है? और आखिरी सवाल पूछा जा रहा है, आयुष कवच कोविड ऐप हाल ही में किस राज्य के द्वारा लॉन्च की गई है? तो इसका उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। और दोस्तों, इन चीज़ों को आप ज़रूर देखिए, अगर आपको नहीं भी आता है फिर भी आप बताइए, गूगल कीजिए, इसी से आपका ही बेनिफिट होगा। तो बात करते हैं कुछ ज़रूरी न्यूज़ के बारे में। हिमाचल प्रदेश के जो कोरोना केस हैं टोटल मैं आपको बता रहा हूं, और ये ऐसा मत समझना कि वीकली के हैं, ये आपको 10th मई के लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूं मैं। हिमाचल प्रदेश में 10th मई को जो टोटल केस हैं वो 53 हैं, जो रिकवर हो गए हैं वो 39 और जो टोटल डेथ हुई है वो ही है 3। तो बात करते हैं आज के current affairs की। तो हिमाचल प्रदेश के शहरी इलाकों के लिए एक योजना लॉन्च हुई है, उस योजना का नाम है मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना। अगला करंट अफेयर है, हिमाचल प्रदेश ने निगाह कार्यक्रम शुरू किया है, यानी कि इसके अंतर्गत मुख्य रूप से सोशल डिस्टेंसिंग के रूप में बताया जाएगा। जो आशा वर्कर्स वगैरह हैं उनका इसके अंतर्गत काफ़ी ज़्यादा काम है। अगला करंट अफेयर है कि मोदी सरकार ने हिमाचल प्रदेश को कोरोना वायरस के लिए 220.46 करोड़ रुपए की मदद की। अगला, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत अप्रैल में 8,74,401 किसानों के खातों में 2-2 हजार रुपए दिए गए। किसके द्वारा? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत। दोस्तों देखो, मैं आपको वन लाइनर इसीलिए देता हूं ताकि आपका ज़्यादा समय बर्बाद ना हो। आपके लिए मैं MCQ भी बना सकता हूं, परंतु उसमें आपका ज़्यादा समय लगेगा, इसीलिए मैं आपको वन लाइनर देता हूं ताकि आप आसानी से याद रखें। और एक न्यूज़ है, महत्वपूर्ण तो नहीं है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन फिर भी हिमाचल प्रदेश ने पहले ये निर्णय लिया था कि जितने भी आपके डिपो है जहाँ पे राशन वगैरह मिलता है वहाँ पे बायोमेट्रिक दिया जाएगा राशन, यानी कि उंगली वगैरह लगाई जाएगी, परंतु उसे जल्द ही बदल दिया गया और फिर से यही बोला गया कि बिना उंगली के ही दिया जाएगा, यानी कि अब आपको उंगली का निशान नहीं लगाना पड़ेगा, बायोमेट्रिक नहीं रहा।
और आज ही की न्यूज़ है 10 मई की कि गोवा से हिमाचलियों को लाएगी रेलगाड़ी में, और इसमें मंडी के ही जो है आपके 398 लोग हैं, 398 जो लोग हैं वो मंडी जिला से ही संबंध रखते हैं। तो बात करते हैं National current affairs के बारे में। हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर इसीलिए इतने ज़्यादा नहीं है क्योंकि जैसा कि आप जानते ही हैं कि कोरोना वायरस करके काफ़ी ज़्यादा current affairs नहीं बन पा रहे हैं। तो बात करते हैं National current affairs के बारे में। हाल ही में जो DRDO है उनके द्वारा अल्ट्रावायलेट डिसइंफेक्शन टावर विकसित किया गया है, जिसका नाम रखा गया है UV blaster. Next current affair है, जल शक्ति मंत्रालय ने हाल ही में आइडियाथॉन का आयोजन किया है। तो दोस्तों इन चीज़ों को याद रखना, वन लाइनर है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये वीक कैप के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs हैं, मैं आपको बार बार बोल रहा हूं। इस साल यानी 2020 में पहली बार 5 मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया। इससे पहले जब भी विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता था ये मई महीने में दूसरे मंगलवार को मनाया जाता था, परंतु अब से यानी 2020 से ये डिसीजन लिया गया कि हर साल 5 मई को ही मनाया जाएगा। और इस बार की जो थीम थी वो थी enough asthma deaths. Next current affair है, दिल्ली की सरकार ने जो है शराब की MRP पर स्पेशल कोरोना फी लगाने की बात कही है, जिसमें 70% कर लगाया जाएगा MRP पर। नेक्स्ट current अफेयर है कि लोक लेखा समिति के अध्यक्ष चुने गए हैं, उनका नाम है अधीर रंजन चौधरी। तो ये जो समिति होती है लोक लेखा समिति, इसमें मुख्य आपके 22 लोग होते हैं। तो इस समिति का जो कार्य होता है, भारत के जो निदेशक एवं महालेखा परीक्षक यानी कैग जो है उनके द्वारा जो दिया गया लेखा परीक्षण होता है उसके संबंधी प्रतिवेदनों की जांच करती है ये लोक लेखा समिति। आगे बताया जा रहा है आपको कि राहुल देव जो हैं हाल ही में पाकिस्तान वायुसेना के पहले हिंदू पायलट बने हैं। तो बहुत ही ज़रूरी current affairs है दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट है, हाल ही में जो है विशाखापट्टनम में काफ़ी ज़्यादा मौतें हुई एक गैस के निकलने से, जिस गैस का नाम था स्टाइरीन। तो ये जो गैस निकली जिस कंपनी से, उस गैस का नाम था, उस कंपनी का नाम था LG polymers plant. तो विशाखापट्टनम में LG polymers plant रसायन के निकलने से मौत हुई है, जिस वो रसायन है उस रसायन का नाम है स्टायरीन। तो इसका इस्तेमाल जो है रबर, प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह में किया जाता है। और हाल ही में NGT जो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल है उन्होंने LG polymers पर 50 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है। एक शब्द है फेलुडा। क्या है फेलुडा? तो फेलुडा जो है India's first pocket friendly paper testing kit है। ये जो लॉन्च किया गया है CSIR के द्वारा लॉन्च किया गया है, Council of Scientific and Industrial Research के द्वारा। इसके अंतर्गत जो कोविड-19 का टेस्ट है वो 30 मिनट के अंदर ही बता दिया जाएगा कि पॉजिटिव है या नेगेटिव है। तो ये थे आपके कुछ current affairs. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे और हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं। That's enough for today. Thank you.